शुरुआत करता हूँ जिस लोगपाल के मुवमेंट को आप लेकर चले थे अर्विन केजरिवाल ने कहा कि हम आम आदमी पार्टी में भी आंतरिक लोगपाल बनाएंगे उन्होंने बनाया भी मैंग गांधी पर भरस्टा चार के आरोप लगे अर्विन केजरिवाल ने प्रेस कॉन्फरेंस करके कहा कि हमारा लोगपाल इन तीनों की जाच करेगा और तीन मेहने में रिपोर्ट देगा आज तक वो रिपोर्ट बाहर नहीं है क्या आप इस तरह की ट्रांस्परेंसी को सही मानते हैं ट्रांस्परिंसी को सही मानते हैं अगर क्यों अभी तक वह नहीं हुआ इसके बारे में मैं कुछ नहीं बसा तक चाहता हूं क्योंकि जांच करने के लिए टायम को बहुत लगता है आज कल का रूस में मगर यह तो इतना तो अच्छी बात है तो मारुन केजरवान ने पबलिक भी बाहर आना चाहिए क्या आपको नहीं लगता कि अर्विन केजरिवाल की राजनेतिक पार्टी महत्व की बनाने की महत्वकांग्षा ने कांदोलन की हत्या कर दी कि ने मैं ऐसे नहीं मानता हूं सिर्फ अर्विन जी अखेले बाइस टीम को बनाया नहीं थोड़ा भी नहीं अभी मैंने सुना है अपनी मंच तो अभी स्ट्रॉंग कर रहे हैं बहुत आर्मी और इड्मिनिस्टेशन का लोग इनके साथ हैं जब अना बारत के टूर करेंगे फिर वही सब्जाय्ट अना जी को मिलेगा जो अना जी का सपोर्ट अस्ता हो अभी भी अना की जीका साथ है वो राजिक्स में नहीं है वो तो बस्ताचार के किलाफं लड़ने वाले हैं वो अभी भी अना का पार का बारत नहीं है इसका किए अब बढ़ गई है Energy पिने ko तो बारत में कितनी लोग के लोग अंदर या ऐसा गुसा है के करफशन के बारे में आप देख लीजिए आन्ना तो इतना बड़ी आदमी नहीं थे जब तक ब्रसाचार के मुद्दा उठाया जब इसने मुद्दा उठाया एक मंच बनाया तो कितनी लाखों लोग आ गए इनक के साथ कि बाकी सब लोग पार्टी से कांग्रेस हो वीजेपी हो जो भी हो तो अभी बहुत साल से हैं अभी आपको लगता है चांसे से मंच जाता था लोगों का मांट